हेलो दोस्तों, welcome करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। आज के इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप लघु उद्यमी योजना का ऑनलाइन करना सिखाएंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं, एकदम नए हैं, आपको कंप्यूटर में कोई भी नॉलेज नहीं है, फिर भी एक जो 5वें क्लास का बच्चा है वो भी इस वीडियो को देख के ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है। तो आइए सीखते हैं कि आपको इसमें आवेदन कैसे करना है। सबसे पहले तो आप अपना आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र, ये तीनों दस्तावेज तैयार रखिए। जाति प्रमाण पत्र अगर आप जनरल से भी आते हैं तो भी रखिए, ठीक है। और आय जो रहेगा वो 60,000 या फिर 70,000 का रहेगा, ठीक है। बाकी आवासीय प्रमाण पत्र रहेगा, आधार कार्ड रहेगा, ठीक है। उसके बाद बैंक का पासबुक या फिर चेकबुक कैंसिल, चेकबुक नहीं है तो बैंक का पासबुक लगा दीजिए जिसपे खाता नंबर और IFSC code दिख रहा हो, और अपना हस्ताक्षर। लाइव फोटो यहाँ पर आप क्लिक करना है तो फोटो अलग से रखने की ज़रूरत नहीं है। PC से कर रहे हैं तो PC में आपका कैमरा ठीक ठाक काम करना होना चाहिए। अगर PC से नहीं कर रहे, मोबाइल से कर रहे हैं तो हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मोबाइल से या फिर PC से, दोनों से आप आवेदन दे सकते हैं। एक चीज़ आप जान लीजिए कि यहाँ पर 2 लाख रुपए आपको जो मिल रहा है ये फुल सब्सिडी है। यहाँ पर कोई भी पैसा आपको सरकार को रिटर्न नहीं देना है। बहुत सारे बिजनेस हैं, जिस भी बिजनेस के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं आवेदन करिए बिल्कुल। और लॉटरी सिस्टम है, अगर आपका नाम आता है तो आपका चयन किया जाएगा। 3 किस्तों में यहाँ पर पैसे दिए जाएंगे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से, ठीक है। पहला किस्त आपका 25% रहेगा, दूसरा किस्त 50% और तीसरा किस्त आपका फिर आपका 25% रहेगा, ठीक है। तो इस कुल मिलाकर के आपको 2 लाख रुपया यहाँ पर मिलेगा। आइए सीखते हैं किस तरीके से ऑनलाइन करते हैं। एक ज़रूरी सूचना, अगर आप इस योजना के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं लघु उद्यमी योजना के लिए, तो आप उद्यमी योजना के लिए ऑनलाइन अप्लाई फिर नहीं कर सकते हैं और ना फिर उसका आपको लाभ मिलेगा, ठीक है। अगर लघु उद्यमी योजना में आप चयन हो जाते हैं, चयनित हो जाते हैं, तो फिर आपको उद्यमी योजना का लाभ नहीं मिलेगा। उद्यमी योजना जिसके तहत 10 लाख रुपये सरकार की तरफ से मिलता है, 5 लाख सब्सिडी है, 5 लाख आपको 84 किस्तों में वापस करना है। तो या तो वो योजना लीजिए या तो फिर ये योजना लीजिए, दोनों आप नहीं ले सकते हो, ठीक है। अगर उस योजना का लाभ लिया तो ये योजना आपको नहीं मिलेगा, ये योजना का लाभ लेंगे तो वो योजना आपको नहीं मिलेगा। आइए सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप ऑनलाइन करना। चलिए शुरू करते हैं।
साइट है, इसका link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, udyami.bihar.gov.in। जैसे ही उस link पे आप क्लिक करेंगे आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको बिहार लघु उद्यमी योजना में आवेदन करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक ऐसा पेज खुल जाएगा। मेरा थोड़ा सा प्राइवेसी लगा हुआ इसलिए एडवांस पे क्लिक करके हम यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया को पढ़कर ही आवेदन करिए। तो यहाँ पर जो प्रक्रिया है वो पढ़ लीजिए। 18 से 50 वर्ष, आयु सत्यापन के लिए आपको मैट्रिक का सर्टिफिकेट या फिर जन्म प्रमाण पत्र, पैन कार्ड या आधार कार्ड, आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, मासिक आय प्रमाण पत्र जो कि 60,000 का होना चाहिए, बैंक स्टेटमेंट, चेक, पासबुक आपके पास होना चाहिए जिसमें IFSC code और खाता संख्या अंकित हो, और हस्ताक्षर का फोटो, और अगर दिव्यांग प्रमाण पत्र है तो ये आप लगा सकते हैं। चलिए अब फटाफट से आवेदन करना सीखते हैं।
यहाँ पर पंजीकरण करे पर आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना प्रथम नाम डालना है, यहाँ पर मध्य नेम, यहाँ पर अंतिम नेम। जैसे सैयद शमशाद हुसैन है तो यहाँ पर सैयद, यहाँ पर शमशाद, यहाँ पर हुसैन। राजू कुमार सिंह है तो यहाँ पर राजू, यहाँ पर कुमार, यहाँ पर सिंह, ठीक है। अगर राजू कुमार सिर्फ है तो राजू यहाँ पर और यहाँ पर सिर्फ कुमार। लिंक का यहाँ पर चयन करेंगे, जो भी आप लिंक है, स्त्री हैं, पुरुष है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, आधार नंबर डालेंगे, कोटि का चयन करेंगे, आप सामान्य वर्ग से हैं, पिछड़ा वर्ग से हैं, अति पिछड़ा से हैं, अनुसूचित जाति से या फिर अनुसूचित जनजाति से। वर्ग सेलेक्ट करने के बाद कृपया अपना जिला चुनेंगे, जो सभी आपका जिला है वो यहाँ से जिला चुन के आप OTP प्राप्त करें पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको आपका OTP आपके मोबाइल पर भेज दिया गया है, उस OTP को आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो चलिए हम यहाँ पर अपना जो OTP हमारे मोबाइल में आया है वो OTP हम यहाँ पर फिल कर लेते हैं। Then उसके बाद सत्यापित करें पर क्लिक करते हैं। आपका पंजीकरण सफलतापूर्वक कर लिया गया है। आवेदन पूर्ण करने के लिए अपने आधार नंबर और OTP से पुनः लॉगिन करें और अपनी सही जानकारी भरें। ठीक है पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको आपका आधार नंबर डालना है, उसके बाद OTP प्राप्त करें पर क्लिक करना है। आधार के साथ जो आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उसमें एक OTP प्राप्त होगा। आधार के साथ मोबाइल नंबर लिंक पर जो OTP आया है उसको यहाँ पर फिलअप करके लॉगिन करें पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर पूरा फॉर्म आपका ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपका जो जन्मतिथि है वो डालना है। यहाँ पर आपका आयु आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप अपना पिता अभिभावक का नाम डालेंगे। यहाँ पर प्रोजेक्ट का नाम डालेंगे। प्रोजेक्ट का नाम में जिस भी प्रोजेक्ट के लिए आप फल के जूस, मिठाई उत्पादन, बांस, नाव निर्माण, इसमें मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो बना दिया है। जिस भी आप यहाँ पर उत्पाद के लिए प्रोजेक्ट का नाम के लिए आप अपना आवेदन दे रहे हैं वो प्रोजेक्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दिव्यांगता स्थिति यदि है तो यस पर क्लिक करके आपको दिव्यांगता का सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा, नहीं है तो इस पर नो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना पूरा पता डालेंगे। यहाँ पर ग्रामीण शहरी, आप अगर ग्रामीण से हैं शहरी से हैं वो सिलेक्ट करेंगे। नगर पालिका आप यहाँ पर चयन करेंगे। उसके बाद वार्ड संख्या डालेंगे। आधार नंबर ऑलरेडी है आपका, मोबाइल नंबर ऑलरेडी है। जाति यहाँ पर आप डालेंगे कौन सी जाति से है, ठीक है। मासिक पारिवारिक आय आप कितना है वो डालेंगे। उसके बाद क्या आपके परिवार में किसी सदस्य को मुख्यमंत्री उद्यमी योजना का लाभ मिला है, तो इस पर नो पे क्लिक करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे तो नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप जमा करें पर क्लिक करेंगे। अब आपका व्यक्तिगत जानकारी के बाद बैंक विवरण ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अपना बैंक का नाम डालेंगे, शाखा का नाम डालेंगे, IFSC code डालेंगे, यहाँ पर खाता संख्या डालेंगे, यहाँ पर खाता संख्या पुनः डालेंगे और जमा करें पर क्लिक करेंगे। व्यक्तिगत जानकारी बैंक विवरण भरने के बाद दस्तावेज अपलोड करना है, तो यहाँ पर आपको दस्तावेज के नाम है, ठीक है। तो सबसे पहले आपका फाइल फ़ोटो यहाँ पर वेब कैमरा से, जो आपका लैपटॉप है या फिर मोबाइल है उसके कैमरा से आपको यहाँ पर अपलोड करना है। आयु के सत्यापन के लिए मैट्रिक सर्टिफिकेट जिस पर जन्मतिथि अंकित हो, या फिर जन्म प्रमाण पत्र या पैन कार्ड या आधार कार्ड, तो आधार कार्ड आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। आधार कार्ड का साइज यहाँ पर एक बार और आधार कार्ड अपलोड करेंगे जो आपसे मांगा जा रहा है। इसमें तो आप मैट्रिक प्रमाण डाल सकते हैं, आधार कार्ड डाल सकते हैं, जन्म प्रमाण पत्र डाल सकते हैं, ठीक है। ये आपको जन्म सत्यापन के लिए मांग रहा है, ठीक है। ये आपका आधार कार्ड मांग रहा है और यहाँ पर आपका आवासीय मांग रहा है, ठीक है, जो सबका साइज 200 KB होना चाहिए। यहाँ पर मासिक पारिवारिक आय प्रमाण पत्र मांग रहा है। यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट या फिर पासबुक जिसमें खाता संख्या RFC code हो, यहाँ पर हस्ताक्षर की फोटोकॉपी।
यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र देना है। यदि आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो अपना जनरल कैटेगरी का जाति प्रमाण पत्र डालेंगे, ठीक है। अगर आप किसी EBC OBC में है तो वो जाति प्रमाण पत्र डालेंगे। उसके बाद सबमिट से पहले आवेदन की जांच कर लेंगे।
सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अपना फ़ोटो भी लाइव क्लिक कर लिया है। अगर आपका लैपटॉप से काम नहीं कर रहा है तो मोबाइल से आप इसको लाइव फ़ोटो एक ले लें, ठीक है, फ्रेश एकदम, दोनों कान दिखना चाहिए। उसके बाद आयु का सत्यापन के लिए आधार कार्ड भी अपलोड हो चुका है, यहाँ से आप डाउनलोड करके क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। एक बार प्रीव्यू कर लें, जो भी दस्तावेज मांगे गए हैं वही दस्तावेज देना है। देखिए आधार कार्ड भी हमारा अपलोड हो चुका है। उसके बाद आधार कार्ड एक बार हमने फिर से दे दिया है रीवेरिफिकेशन के लिए। यहाँ पैन कार्ड, आधार कार्ड भी लिखा गया है तो हमने एक आधार कार्ड ही दे दिया। आवासीय प्रमाण पत्र दे दिया है, अपलोड कर दिया है। मासिक आय दे दिया है यहाँ पर 70,000 का। बैंक स्टेटमेंट रद्द चेक, तो यहाँ पर हमने कैंसिल चेक दे दिया है। आप बैंक पासबुक भी दे सकते हैं या फिर बैंक का स्टेटमेंट भी दे सकते हैं। हस्ताक्षर हमने यहाँ पर अपलोड कर दिया है। जाति प्रमाण पत्र अगर यदि आपके पास है, जनरल के अलावा आप EBC, OBC या SC ST से हैं तो अपलोड करिए। Then उसके बाद आप यहाँ पर सबमिट करने से पहले आवेदन की जाँच पर क्लिक करेंगे। एक बार पूरा आवेदन जो है अपने हिसाब से देख लीजिए कि जो भी आपने यहाँ पर फिल किया सब कुछ सही है या फिर नहीं। अगर आपको लगता है कि सब कुछ यहाँ पर सही है तो फिर आप आवेदन जमा करें पर क्लिक करेंगे। कृपया खाली इनपुट की जांच कर ले। जाति प्रमाण पत्र, ठीक है, तो जाति प्रमाण पत्र यदि आपके पास है तो दें, अन्यथा इसको छोड़ दें। और उसके बाद यहाँ पर एक बार सब कुछ देख लें और आवेदन जमा करने पर क्लिक करें। एक चीज़ लाइव करते समय मुझे ये पता चला कि अगर आप जनरल कैटेगरी से भी आ रहे हैं तो भी आपको जाति प्रमाण पत्र जनरल वाला देना है, ठीक है। तो जो जनरल वाला जाति प्रमाण पत्र है वो आप यहाँ पर अपलोड कर दें। उसके बाद आवेदन जमा करें पर क्लिक करें। अभी हमारे पास जाति प्रमाण पत्र कैंडिडेट का नहीं है तो हम यहाँ पर छोड़ देते हैं, चूँकि दूसरा दस्तावेज अपलोड करेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी बाद में, सब कुछ सही से करना है। तो बस यही प्रक्रिया है। और जाति प्रमाण पत्र फिर अपलोड कर दें और अपलोड करने के बाद यहाँ पर आवेदन जमा करें पर क्लिक करके आपको जो रिसिप्ट मिलेगा उसको प्रिंट करके अपने पास भविष्य के लिए सुरक्षित कर लें। तो ये था तरीका, बिल्कुल आसान और एकदम सटीक भाषा में हमने आपको समझाया है लघु उद्यमी योजना के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।